Hello my friends, welcome to my channel gardening at home. और आज का जो विंटर का टॉपिक है वो बहुत ही ख़ास होने वाला है, क्योंकि हम सभी विंटर की तैयारियों में लगे हैं और बिल्कुल बहुत सारे ऐसे बिगनर्स गार्डनर्स हैं जिनको नॉलेज नहीं है हमारे विंटर प्लांट्स की। तो आज का वीडियो स्पेशली उन्हीं के लिए होने वाला है कि आप इस नवंबर मंथ में कौन-कौन से प्लांट्स बाय कर सकते हैं नर्सरी से, जो आगे आने वाले समय में आपको बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देने वाला है। हमारे दिसंबर टू जनवरी हमें फुल ब्लूमिंग देने वाला है। तो विंटर प्लांट्स की कौन-कौन सी ख़रीदारी आप नवंबर मंथ में कर सकते हैं, आइए जानें। तो सबसे पहले तो आप देख रहे हैं हमारे सेंटर में मैरीगोल्ड बहुत ही खूबसूरत से ब्लूमिंग कर रहे हैं और आपको इस समय नर्सरी में भी अवेलेबल होंगे इस तरीके के प्लांट जो इस तरीके से ब्लूम किए हुए हैं। तो मैं आपको सजेशन दूंगी कि अगर आप तुरंत इस तरीके से अपने गार्डन को खूबसूरत बनाना चाहते हैं और इस समय फ्लावरिंग चाहते हैं तो आप इस तरीके के प्लांट बाय कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप इसके छोटे-छोटे से प्लांट बाय करिए। देखिए गेंदे के जो प्लांट हैं ना, वो हर साइज़ में इस समय नर्सरी में अवेलेबल हैं। तो हमारे छोटे-छोटे भी प्लांट मिल रहे हैं हमारे मैरीगोल्ड के, हर साइज़ में आपको नर्सरी में अवेलेबल होंगे, छोटी सैपलिंग से बड़े प्लांट तक। तो आप बिल्कुल गैपिंग कर करके मैरीगोल्ड्स लगा सकते हैं, जिससे ये आपको पूरे विंटर बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देने वाले हैं। पूरे ही विंटर ये आपको बिल्कुल जिस तरीके से आप प्लांट लगाएंगे, जैसे ये मेरा एक लॉट है, इसके बाद जो मैंने सेकंड बैच लगाया हुआ है वो इसके बाद मुझे ब्लूमिंग देगा। और इसके बाद भी मैंने छोटी-छोटी सैपलिंग्स लगाई हैं, जो मैंने सीडलिंग्स की हैं, जो उसके बाद हमें ब्लूमिंग देंगी। तो इस तरीके से ये बैलेंस जो है वो आपका पूरे नवंबर से लेके दिसंबर जनवरी तक मैरीगोल्ड का बना रहेगा और ये हमें पूरे विंटर ही बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देता है। तो इस तरीके से ये हमारे हाइब्रिड वाले जो मैरीगोल्ड हैं इनको भी आप शामिल कर सकते हैं। इसके बाद आप इस तरीके से जो जाफरी वैरायटी वाले कुछ हमारे देखिए यहाँ पे हैं, कुछ उस साइड में भी हमारी जाफरी वैरायटी वाले मैरीगोल्ड रखे हैं। तो ये दोनों ही मैरीगोल्ड आप इस समय शामिल कर सकते हैं। इनकी सीडलिंग सैपलिंग्स भी आप बाय कर सकते हैं। और आगे आने वाला जो समय है ये हमें हमेशा बिल्कुल ब्लूमिंग देते रहेंगे पूरे विंटर ही। तो सबसे पहला नाम तो हमारे मैरीगोल्ड का आता है। सेकंड नंबर पे हमारी गुलदाउदियाँ हैं जो हमें पूरे दिसंबर तक ब्लूमिंग देती हैं। तो इस समय नर्सरी में बिल्कुल जैसे हमारी मैरीगोल्ड है ना, सेम उसी टाइप से ये भी आपको मिलेंगी। कुछ हमारी ब्लूमिंग की हुई मिलेंगी, कुछ में आपको इस तरीके से देखिए जैसे ये हमारी कलियां बनी हुई है ना, बिल्कुल ऐसे भी प्लांट मिलेंगे और कुछ बिल्कुल सिंपल प्लांट्स भी आपको इस तरीके से मिलेंगे। तो आप इस तरीके से इनको ला सकते हैं और इनकी कटिंग्स भी लगा के कई सारे प्लांट्स बना सकते हैं।
खैर, कटिंग लगाने का समय तो बीत चुका है। आप इन नेक्स्ट सीज़न इनकी कटिंग्स लगा के आप बिल्कुल एक बैलेंस बना सकते हैं, जिसमें से ये आपको नवंबर से लेके पूरा जनवरी तक ब्लूमिंग देती रहेंगी। बिल्कुल आप गैपिंग कर करके आप जब लगाते हैं कटिंग्स तो वो आपको उसी तरीके से ब्लूमिंग देती हैं। ये देखिए, ये हमारे जो प्लांट हैं बिल्कुल ब्लूमिंग के लिए रेडी हो गए हैं। कुछ बिल्कुल फ्लावर ये एक दो दिन में खिल जाएँगे। इसके अलावा जो ये आपको बैच दिख रहा है, अभी इनमें कलियाँ नहीं आई हुई हैं, तो दिसंबर से जनवरी तक में ये आपको ब्लूमिंग देंगी। इस तरीके से आप अपने गुलदाउदियों से भी ब्लूमिंग पा सकते हैं और इस समय नर्सरी से भी इस तरीके के प्लांट बाय कर सकते हैं जो आपको बिल्कुल ब्लूमिंग देगा और ये आपके पास हमेशा रहने वाला है। बिल्कुल पेरेनियल प्लांट है और इनकी कटिंग से आप कई सारे प्लांट्स जो हैं वो बना भी सकते हैं। थर्ड नंबर पे चलते हैं। थर्ड नंबर पे है हमारा जरबेरा। देखिए बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करता है और ये भी आपका एक पेरेनियल प्लांट में ही आता है। यहाँ पे देखिए आपको कुछ हमारे जरबेरा के कलर नज़र आएँगे। देखिए ये हमारा रेड कलर में है, ये हमारा पिंक कलर में है, एकदम ये लाइट पिंक कलर का है ये फ्लावर। और कुछ मेरे जरबेरा आपको मैं अपनी क्यारियों में दिखाती हूँ। तो एक दो साल पुराने प्लांट हैं, उनमें अभी कलियाँ नहीं आई हुई हैं। ये देखिए यहाँ पे है हमारे क्लेमेटिक्स वाइन के पास, और ये भी हमारे प्लांट बहुत ही हेल्दी हैं और आपको आगे आने वाले बिल्कुल समय में इनमें कलियाँ और फ्लावरिंग देखने को मिलेगा। तो बहुत ही देखिए इसमें दो प्लांट है, एक तो ये बैच है और एक ये है, दोनों के कलर डिफरेंट हैं। तो इस तरीके से ये आपको आगे आने वाले समय में फ्लावरिंग देगा और इस समय नर्सरी में भी अवेलेबल है बिल्कुल आ, कई सारे कलर्स में। जैसे ये तीन प्लांट मैंने आपको दिखाए ना, जो कि मैंने अभी जल्दी बाय किए हैं, तो अभी मैंने इनको रिपोर्ट भी नहीं किया है। देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे प्लांटर में है ये, तो इस तरीके से आप इनको बाय कर सकते हैं, जो आगे आने वाले समय में आपको कई सारे फ्लावर्स इसमें देखने को मिलेंगे और बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करता है। तो जरबेरा भी बिल्कुल आप ले सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट नंबर पे आता है हमारा पेरेनियल प्लांट की अगर मैं बात करूँ तो रोजेज़। तो रोजेज़ भी आपके पास हमेशा रहने वाला है और इस समय नर्सरी में बहुत ही अच्छी खासी वैरायटी आई होती है हमारी विंटर्स की। बिल्कुल हमारे जो रोजेज़ हैं बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करते हैं पूरे विंटर ही। और ये देखिए हमारे भी रोजेज़ अब बिल्कुल ब्लूमिंग के लिए रेडी हो गए हैं। बहुत ही प्यारा इनमें देखिए कली बना हुआ है, लगभग चार से पाँच इसमें कली बनी हुई है आफ्टर प्रूनिंग, और ये भी हमको बहुत ही जल्द बिल्कुल ब्लूमिंग देने वाले हैं। तो रोजेज़ को भी आप शामिल कर सकते हैं हमारे पेरेनियल प्लांट में, बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग करते हैं। और जितने भी रोजेज़ हैं ना, आप बिल्कुल देखिए इस तरीके से छोटी-छोटी वैरायटी भी आती है हमारे रोजेज़ की, बटन रोज़ जिसे कहते हैं, आप इसको भी शामिल कर सकते हैं अपने गार्डन में।
तो देखिए हमारी तितली भी हमारे फूलों का रस लेते हुए और घूमते हुए। तो इस तरीके से ये हो गया हमारा फोर्थ प्लांट। अब चलते हैं नेक्स्ट नंबर पे। नेक्स्ट नंबर पे हमारे कुंदे का प्लांट आता है। कुंदा भी जो है बहुत ही अच्छी, जैसे हमारे बिल्कुल जैस्मिन करता है ना, चमेली हमारी आ, समर में ब्लूमिंग करता है, वैसे ही ये विंटर प्लांट है हमारा, विंटर जैस्मिन जिसे कहते हैं, और ये हमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देता है। देखिए सर्दियाँ शुरू नहीं हुई और इनमें फ्लावरिंग जो है वो स्टार्ट हो गई है, पूरा बंच टू बंच। तो इस तरीके से आप इनको शामिल कर सकते हैं। और ये पेरेनियल प्लांट है, पूरे साल दर साल आपके गार्डन में रहने वाला है। बस आपको समय समय पे इनकी प्रूनिंग और फर्टिलाइज़र ऐड करना है और ये आपको विंटर के शुरुआत में ही बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देता है और पूरा जनवरी फरवरी में भी इसमें बहुत सारे फ्लावर्स जो हैं वो देखने को मिलेंगे। तो बिल्कुल पेरेनियल प्लांट में आप इन्हें भी ज़रूर शामिल करें अपने गार्डन में। बहुत ही प्यारी ब्लूमिंग देने वाला हमारा jasmine, winter jasmine. Next number पे आते हैं ये हमारे गजानिया, बहुत ही प्यारी प्यारे कलर्स में आते हैं और पूरा बंच बन जाएगा अभी। तो ये देखिए हमारे छोटे छोटे प्लांट हैं और अभी इनमें देखिए दो से चार फ्लावरिंग हो रही है। उधर भी हमारे गजानिया रखे हुए हैं, सब में फ्लावरिंग है। तो गजानिया को भी आप अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं और इस समय नर्सरी में इस तरीके से प्लांट आपको खिले खिलाए मिलेंगे, जिससे आपको कलर वेरिएशन भी पता चल जाएगा। इधर भी हमारे कुछ गजानिया रखे हुए हैं, तो गजानिया को भी आप शामिल कर सकते हैं अपने गार्डन में। नेक्स्ट नंबर पे ये आते हैं हमारे वर्बिना। देखिए different different colours and shades, पूरा बंच भर जाता है। ये आपको छोटे छोटे प्लांट नज़र आ रहे हैं, धीरे धीरे ये पूरा प्लांटर भर देने वाले हैं। आपको मैं पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये हैं हमारे वर्बिना जो बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और बिल्कुल विंटर में आप इनकी शॉपिंग कर सकते हैं। इस समय नवंबर से लेके पूरा जनवरी तक ये आपको ब्लूमिंग देने वाले हैं, तो आप इनको बिल्कुल ज़रूर शामिल करिए। नेक्स्ट नंबर पे ये हमारे साल्विया हैं जिनकी मैंने सीडलिंग्स और सैपलिंग्स लगाई हैं और बहुत जल्द इनमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। देखिए इसमें एक फ्लावर बड भी आया हुआ है। तो इस तरीके से ये जो है आपको खिले खिलाए प्लांट भी मिल जाएंगे। अभी तो ये मैंने छोटे छोटे प्लांट लगाए हैं, जो मैंने सीडलिंग की थी वो प्लांट मैंने लगाए हैं। आपको इस तरीके से बड़े प्लांट भी मिल जाएंगे, नर्सरी में अवेलेबल होंगे, जिनमें बिल्कुल फ्लावरिंग आप देख के, कलर्स वगैरह देख के ले सकते हैं। तो साल्विया को भी आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करिए। इस समय आप इनकी आराम से शॉपिंग करिए और ये आपको पूरे नवंबर, दिसंबर, जनवरी फ्लावरिंग देने वाले हैं। नेक्स्ट नंबर पे हमारा सबसे खूबसूरत विंटर का प्लांट पिटूनिया। तो पिटूनिया को आप ज़रूर शामिल करें। और हमारे भी पिटूनिया में देखिए ये कलियां जो हैं वो बिल्कुल बनने लगी हैं धीरे धीरे और ये फ्लावरिंग के लिए धीरे धीरे रेडी हो रही हैं।
तो इस समय आपको इनकी सीडलिंग सैपलिंग से लेके खिले खिलाए प्लांट भी मिलेंगे। पर मैं सजेस्ट करती हूँ कि आप छोटे छोटे सीडलिंग सैपलिंग्स लेके आएँ जो आपको आ, कम रेट में भी मिल जाएँगे। पाँच से दस रुपए में आपको आप छोटे छोटे सीडलिंग सैपलिंग्स मिल जाएँगे और वो आगे आने वाले समय में आपको बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देते हैं। तो देखिए मैंने भी छोटे छोटे प्लांट लगाए थे और कुछ सीडलिंग सैपलिंग्स देखिए मेरे पास यहाँ पे भी रखी हुई है। ये देखिए इस तरीके से छोटे छोटे प्लांट मैं बाय करके लाती हूँ और ये बहुत ही चीप भी पड़ते हैं। बिल्कुल पाँच से दस रुपये में आपको इस तरीके से छोटे छोटे प्लांट मिल जाते हैं। और अगर आप बड़े साइज़ का फ्लावरिंग के साथ प्लांट लेते हैं तो वो पच्चीस से तीस रुपये में आपको मिलते हैं। थोड़ा सा आपको केयर करना पड़ता है, वाटरिंग का ध्यान देना पड़ता है। बस ये प्लांट आपका बहुत ही अच्छा ग्रोथ करता है और बिल्कुल बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग। मैं पिक जो है वो आपको साइड में लगा दूँगी। बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देता है हमारे पिटूनिया, तो इनको आप ज़रूर शामिल करें। हमारे विंटर की बेहतरीन फ्लावरिंग प्लांट है और ख़ास तौर पे हैंगिंग बास्केट में ना ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो आ, मैंने भी इनको हैंगिंग बास्केट में भी लगाया हुआ है छोटे छोटे प्लांट। तो इस तरीके से आप पिटूनियास को ज़रूर अपने गार्डन में विंटर में शामिल करें, जो आपको जनवरी, फरवरी, मार्च तक ये आपको बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देने वाले हैं। नेक्स्ट नंबर पे बिल्कुल जैसे हमारे ये पिटूनियाज हैं उसी तरीके से पेंजी होते हैं जो छोटे छोटे बिल्कुल ब्लूमिंग करते हैं, छोटे छोटे से फ्लावर, उनको भी आप ब्लूम कर सकते हैं। मेरे पास उनकी सीडलिंग सैपलिंग्स इस समय नहीं अवेलेबल हैं, मैंने सीडलिंग्स की है तो पिक मैं आपको साइड में लगा दूंगी, आप देख सकते हैं। और वहाँ इस तरीके के फ्लावर प्लांट आप बाय कर सकते हैं और अपने गार्डन को खूबसूरत बना सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट नंबर पे हमारे डेलियाज आते हैं। देखिए मैं आपको अपनी डेलिया की कटिंग्स दिखाती हूँ जो मैंने पुराने प्लांट से कटिंग्स लगाए हैं। ये देखिए और काफ़ी घने हो गए हैं। ये देखिए मेरा मदर प्लांट है और बिल्कुल इसी की सीडलिंग कटिंग्स जो है वो मैंने यहाँ पे लगाई है, दो कटिंग, और इनमें भी नई ग्रोथ जो है वो स्टार्ट हो गई है। तो अगर आपके पास पुराने प्लांट हैं तो आप उनको बाय कटिंग भी ग्रो कर सकते हैं। और इस समय आपको इसके फ्लावर के साथ तो नहीं पर प्लांट जो है वो अवेलेबल होंगे, छोटे छोटे प्लांट आप बिल्कुल उनकी सीडलिंग सैपलिंग्स भी ले सकते हैं नर्सरी से। हो सकता है आपका अगर एरिया ज़्यादा कूलेस्ट हो तो वहाँ पे आपको इसके बिल्कुल फ्लावरिंग के साथ भी प्लांट मिल जाए, तो इनको भी आप ज़रूर शामिल करिए। डेलिया में इतने बड़ी बड़ी से साइज़ के फ्लावर खिलते हैं ना जो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और एक अट्रैक्शन पॉइंट हो जाते हैं आपके गार्डन के लिए। तो देखिए कुछ डेलियाज के प्लांट जो है ना वो यहाँ पे भी होंगे, मैंने उनको रिपोर्ट नहीं किया है। ये देखिए ये छोटे छोटे प्लांट मैं पिछले साल जो है अपने बल्ब को इसी तरीके से मैंने इसमें रख दिया था और ये देखिए ये सारे बल्ब जो है वो काफ़ी अच्छी ग्रोथ पे हैं और इनको मुझे रिपोर्ट करना है। आपको मैं बल्ब दिखाती हूँ। ये देखिए ये सारे बल्ब मैंने ऐसे ही क्यारियों में रख दिए थे सेव करने के लिए। और ये देखिए इनमें सब में नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और इनको अब मुझे रिपोर्ट करना है। और इनकी ही कटिंग मैंने देखिए यहाँ से मैंने कटिंग ली हुई है, आपको दिखेगा, ये देखिए यहाँ से मैंने कटिंग ली हुई है और इसके किनारे से दो बिल्कुल ब्रांचेस निकल रही हैं। तो इस तरीके से आप इनकी कटिंग्स वगैरह भी लगा सकते हैं इस समय, और अगर आपके पास मदर प्लांट हो तो। अदरवाइज़ आप बिल्कुल नर्सरी से इनके प्लांट बाय कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत, मैं बिल्कुल इन जो भी प्लांट के नाम ले रही हूँ उनकी पिक जो है वो मैं आपको साइड में लगाती रहूँगी। तो इस तरीके से आप डेलिया को भी अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करिए। तो बिल्कुल विंटर प्लांट्स की जो लिस्ट है ना वो इतनी अमेजिंग है, इतनी ज़्यादा है कि सभी का नाम जो है वो एक वीडियो में लेना संभव नहीं होता है। तो कुछ ये प्लांट जो अभी आ, मेरे पास अवेलेबल हैं वो मैंने आप लोगों को दिखाए हैं। इसके बाद मैंने बहुत सारे प्लांट्स की सीडलिंग सैपलिंग्स भी आ, की है। जैसे हमारे कैलेंडुला, कैलेंडुला भी बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट हैं और बिल्कुल कैलेंडुला की सीड्स आप इकट्ठा करके उनको भी ग्रो कर सकते हैं। मैंने अपने बैकयार्ड गार्डन में उनके बिल्कुल छोटे छोटे सीडलिंग सैपलिंग्स लगाई हुई हैं। तो आप बिल्कुल कैलेंडुला को भी ज़रूर शामिल करिए और इस समय बाय कर सकते हैं। अगर आपको छोटे प्लांट मिले या फिर फ्लावरिंग के साथ मिले, आप बिल्कुल बाय कर सकते हैं। हमारे एरिया में अभी फ्लावरिंग के साथ प्लांट नहीं आया हुआ है, छोटे-छोटे ही प्लांट हैं। तो बिल्कुल कैलेंडुला को भी आप बिल्कुल इस समय बाय कर सकते हैं नर्सरी से। और आपको आगे आने वाले समय में हमारे जनवरी फरवरी टू मार्च तक वो बहुत ही अच्छी और खूबसूरत ब्लूमिंग देते हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ मैंने आपको प्लांट बताए हैं जो बिल्कुल कॉमन प्लांट हैं हमारे विंटर्स के, और आप सभी को, अधिकतर लोगों को इनका नाम मालूम भी होगा जो भी बिल्कुल गार्डनिंग कर रहे हैं, गार्डनिंग का शौकीन हैं। कॉमन प्लांट्स की लिस्ट है ये। और कुछ ऐसे प्लांट्स जो थोड़े से अनकॉमन हैं, रेयर प्लांट हैं, उनका जो नाम है वो मैं आपको अदर वीडियो में दूंगी। तो चलिए, आई होप आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेगा और आप लोगों के लिए ख़ास भी होगा जिनको बिल्कुल शॉपिंग करनी है नवंबर मंथ में, तो बिल्कुल ये सारे प्लांट्स आप बाय करिए और ये आपको आगे आने वाले समय में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देने वाले हैं। तो चलिए इसी के साथ आप लोगों से लेती हूँ विदा, फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ और कोई नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thanks for watching and happy gardening to all of you.